नमस्कार, Daily Diary News में आपका स्वागत है। पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee के बाद अब देश के जाने माने उद्योगपति और टाटा ट्रस्ट के अध्यक्ष Ratan tata राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी RSS प्रमुख के साथ एक मंच पर दिखाई देने वाले हैं। Ratan tata अगले महीने मुंबई में RSS से जुड़े एक संगठन के कार्यक्रम में संघ प्रमुख Mohan Bhagwat के साथ मंच साझा करेंगे। खबरों के अनुसार मुंबई में अगले माह RSS से जुड़ी संस्था Nana palkar स्मृति स्मृति के स्वर्ण जयंती कार्यक्रम में Ratan tata शामिल होंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस आयोजन को लेकर औपचारिक ऐलान होना बाकी है, लेकिन सूत्रों से पता चला है कि आयोजन चौबीस अगस्त को होने वाला है। इससे पहले राष्ट्रपति रहे Pranab Mukherjee द्वारा RSS के कार्यक्रम में शामिल होने पर कांग्रेसी नेताओं ने उनकी आलोचना की थी। Nana palkar स्मृति एक एन जी ओ है जो गरीब मरीजों के लिए काम करता है। इस एन जी ओ ने अपने सालाना कार्यक्रम में Ratan tata के साथ संघ प्रमुख Mohan Bhagwat को आमंत्रित किया है। Ratan tata के लिए पहला मौका नहीं होगा जब वो Mohan Bhagwat के साथ होंगे। इससे पहले दिसंबर दो हज़ार सोलह में टाटा ने संघ मुख्यालय में Mohan Bhagwat के साथ भेंट की थी। वो RSS संस्थापक केशव बलिराम हेडगेवार के स्मारक गए और उन्हें श्रद्धांजलि दी थी। Nana palkar स्मृति का कार्यालय मुंबई स्थित टाटा कैंसर अस्पताल के पास ही है। टाटा के अस्पताल में इलाज कराने आए मरीजों की देखभाल Nana palkar स्मृति में की जाती है। इस कारण टाटा समूह के साथ संस्था के रिश्ते पुराने हैं। इससे पहले बीते दिनों जब Pranab Mukherjee ने RSS प्रमुख के साथ मंच साझा किया था तो कांग्रेस पार्टी सहित कई लोगों ने इसकी आलोचना की थी। इसलिए माना जा रहा है कि इस बार भी जब Ratan tata RSS प्रमुख के साथ मंच पर होंगे तो इस पर तीखी बहस हो सकती है।